Hello students, I welcome you all to my YouTube channel. बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है Thomson's atomic model. इससे पहले अगर मैं Structure of Atom की बात करूं तो बच्चों हमने discovery of electron, discovery of proton and discovery of neutron के बारे में पढ़ चुके हैं। अब देखो, जैसे जैसे हमें सब एटॉमिक पार्टिकल्स के बारे में जैसे ही ये पता चला कि डाल्टन की एटॉमिक थ्योरी गलत थी, उसमें आप सब एटॉमिक पार्टिकल्स को हमने डिस्कवर कर लिया। Then अचानक से साइंटिस्ट के मन में ये बातें आई, उस टाइम के साइंटिस्ट के मन में, कि डाल्टन का कहना था कि एटम को फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता। अच्छा, उसके बाद हमने डिस्कवरी करी electron, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन की। Then scientist ये चाहते थे कि वो atomic model प्रपोज करते थे, वो ये बताना चाहते थे कि अगर electron, proton and neutron atom के अंदर एग्जिस्ट करता है तो किस तरीके से एग्जिस्ट करता है। बात समझ में आ रही है कि अगर electron, proton and neutron atom के अंदर है तो किस तरीके से अरेंज्ड है। इन सारी चीज़ों को लेके बहुत सारे साइंटिस्ट्स हैं, वो अलग-अलग atomic model लेके आए। बच्चों, आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा, आपने j j thomson के मॉडल के बारे में पढ़ा होगा, आपने रदरफोर्ड के मॉडल के बारे में पढ़ा होगा, आपने नील बोर्स के मॉडल के बारे में पढ़ा होगा। इलेवेंथ में भी हम इन तीनों मॉडल को पढ़ते हैं एंड उसके बाद फर्दर जो एडवांस्ड मॉडल है उसके बारे में भी अभी हमें पढ़ना है। तो मे बी ये वीडियो छोटी क्लास के बच्चों को भी काफ़ी यूज़फुल हो सकता है, नाइन टेंथ के बच्चों के लिए भी काफ़ी यूज़फुल हो सकती है एंड इलेवेंथ के लिए तो मैं ये वीडियो बना ही रहा हूँ। तो बच्चों, सबसे पहले अगर मैं स्टार्ट करूँ तो Thomson atomic model टॉपिक का नाम है, इसके बाद बाकी मॉडल्स भी पढ़ेंगे। सबसे पहला पॉइंट, इस एक्सपेरिमेंट को किसने किया? इस एक्सपेरिमेंट को नाम जैसा लिखा हुआ j j thomson ने ही किया। j j thomson ने electron, uh, charge to mass ratio electron का कैलकुलेट किया था, वो डिस्कवरर ऑफ electron भी है, उन्होंने ही ये मॉडल भी प्रोवाइड किया j j thomson ने। कब दिया बच्चों? 1898 में। ये याद रखना, j j thomson ने दिया 1898 में। Then बच्चों, उन सबसे पहली चीज़, जब आप मॉडल आप कोई चीज़ प्रपोज करते हो तो आप बताते हो कि हाँ ऐसी ऐसी ये सारी चीज़ें होती हैं एंड लेटर उसके ड्रॉबैक्स, उसके फ़ायदे, ये सारी चीज़ें गिनी जाती हैं। तो ड्रॉबैक्स, merits एंड ड्रॉबैक्स से पहले हम देखते हैं उन्होंने प्रपोज क्या क्या सारी चीज़ें करी। सबसे पहली चीज़ उन्होंने बोली कि atom possesses a spherical shape. Possess that means atom क्या होता है? एक स्फेरिकल शेप का होता है। उन्होंने क्या माना कि एटम कोई एक्लिप्स कोई कुछ नहीं किसी भी तरीके, उन्होंने बोला कि एटम कैसा होता है? स्फेयर होता है, परफेक्ट स्फेयर होता है। एक बॉल है, क्रिकेट बॉल है जो परफेक्ट स्फेयर है, उनका कहना था एटम बिल्कुल उस तरीके से होता है। पहली चीज़। Then मैंने लिख रखा R equals to ten raise to the power minus ten metre. तो ये भी एजम्पशन थी कि जो रेडियस होता है अप्रॉक्सीमेटली वो किस रेंज में होता है, ten raise to power minus ten metre के। तो सबसे पहला एजम्पशन की सबसे पहली चीज़ उन्होंने बताई एटम स्फेरिकल इन नेचर होता है। दूसरी चीज़ जो उन्होंने बताई, उनका कहना था कि positive charge is uniformly distributed. अब सपोज करो कि आपके पास एक स्फेयर है, आपने उसको बीच से काट दिया, तो उनका कहना था कि जो भी तुम्हें सरफेस दिख रहा है, जो भी सरफेस दिख रहा है, entire surface is positively charge. ऐसा कुछ नहीं कि पॉजिटिव कहीं पे होगा, ओके। जैसा आपको पता है कि प्रोटॉन है, हमें पता है कि प्रोटॉन यहाँ यहाँ पे है, जहाँ पे प्रोटॉन है वहीं पॉजिटिव। उनका कहना था कि जो पूरा का पूरा सरफेस है that is positively charged. समझ में आ रही बात कि पूरा का पूरा सरफेस अगर मैं बीच से काट दूं तो that is positively charged. अब उनको ये बताना था कि एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। एटम क्या होता है? Electrically neutral. जब मैं बोलता हूँ इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल तो मेरा बेसिक मतलब है कि ओवरऑल चार्ज उसके ऊपर क्या होनी चाहिए? जीरो होनी चाहिए। तो उसके लिए उन्होंने क्या बोला कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, electrons are embedded in such a manner as to give most stable electrostatic arrangement. उनका कहना था कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स इस तरीके से एम्बेडेड, एम्बेडेड मतलब धसे हुए होते हैं, इस तरीके से लगे हुए होते हैं कि वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल हो जाए और जो मोस्ट स्टेबल, सबसे ज़्यादा स्टेबल उसको इलेक्ट्रोस्टैटिक अरेंजमेंट मिले। एक तो चीज़ ये भी हो सकती है कि अगर एक्स यूनिट पॉजिटिव चार्ज है तो मेरे को एक्स यूनिट नेगेटिव चार्ज डालना, अभी एक कोने में डाल दूंगा तब भी न्यूट्रल हो जाएगा। लेकिन उनका कहना था कि ये जो चीज़ है इस तरीके से electron डिस्ट्रीब्यूटेड होता है कि उसको मोस्ट स्टेबल इलेक्ट्रोस्टैटिक अरेंजमेंट में मिले। That means आप ये नहीं बोलोगे कि एक साइड को कंसंट्रेटेड होते हैं, उस पूरे पॉजिटिव स्फेयर पे इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट ये था। लास्ट में उन्होंने बोला कि mass of atom was assume to be uniformly distributed. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट अजम्पशन थी उनके मॉडल की। उनका ये कहना था कि ये जो पूरा का पूरा स्फेयर है ना, इस पे जो मास होता है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। That means कहीं पे कंसंट्रेटेड नहीं होता। अगर मैं एक स्टेप आगे जाऊं, जब आप रदरफोर्ड का मॉडल पढ़ते हो तो आपको पता चलता है कि एटम का मास कंसंट्रेटेड होता है सेंटर में, जहां पे न्यूक्लियस होता है, मेजॉरिटी ऑफ लगभग सारा मास कंसंट्रेटेड होता है। इन्होंने क्या बोला, ऐसा नहीं है। इन्होंने, ये पहले की बात कर रहा हूँ, इस टाइम इनको नहीं पता था कि रदरफोर्ड ये बोलने वाले हैं, तो मैं अभी हमें पता है तो हम इस तरीके से डिस्कस कर रहे हैं। डिफ्रेंशिएट, आपको डिफ्रेंशिएशन बताने के लिए मैं डिफ्रेंशिएट कर पा रहा हूँ दोनों के बीच में कि क्या डिफरेंस है। तो फिलहाल अभी इसको अलग अलग मान के चलो। तो उनका कहना था कि mass of atom was assumed to be uniformly distributed. That means ये पूरा का पूरा जो मास है ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, कहीं पे ज़्यादा मास कंसनट्रेटेड नहीं होता, कहीं पे कम मास कंसनट्रेटेड नहीं होता। अगर आप इतना यूनिट यहाँ से लो और इतना यूनिट यहाँ से लो तो that means दोनों जगह एटम का मास क्या होगा, सेम होगा। ये उनका कहना था। अब बच्चों अगर मैं बोलूँ कि एक स्फेयर है और उसमें electron एम्बेडेड है, तो इसके बहुत सारे, आप अगर आपने पढ़ भी रखा होगा, इसके बहुत सारे नाम भी है इस मॉडल के। ओके, जैसे Plum Pudding Model हो गया, फिर आपका हो गया रेजिन पुडिंग मॉडल हो गया। That means जैसे आप खीर वीर खाते हो तो उसमें जिस तरीके से मम्मी किशमिश डालती हैं, तो ऐसा तो नहीं होता ना खाली किशमिश भरी रहती है, कहीं कहीं पे होता है। खीर मैक्सिमम एरिया में सफ़ेद खीर दिख रही होगी और बीच बीच में किशमिश दिखते हैं।
इसी तरीके से आप एक बड़ा सा आपके पास वाटरमेलन हो, आप बीच से उसको काट दो तो जो पूरा रेड वाला एरिया है, आप बोलते हो कि पूरा का पूरा रेड वाला एरिया वो पॉजिटिव स्फेयर है। ओके, ये पूरा का पूरा रेड वाला एरिया पॉजिटिव स्फेयर हो गया। एंड बीच बीच में जो आपको तरबूज में बीज होते हैं ब्लैक कलर के, वो सारे इसमें electron हो गए, वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं ताकि पूरा का पूरा एटम न्यूट्रलाइज हो सके। तो ये बहुत छोटा सा बहुत बेसिक मॉडल है j j thomson का। इसके अलावा बच्चों आपसे कोई क्वेश्चन पूछ सकता है कि आप Merits और demerits, मतलब कुछ मेन पॉइंट्स बताओ जो अच्छी चीज़ें थी जो कैरी फॉरवर्ड हुई और कुछ चीज़ें जो demerits थी जिसको छोड़ दी गई। तो बच्चों बुक में बहुत ज़्यादा कुछ लिस्टेड है नहीं, मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। एक जो मेन मेरिट था उनके मॉडल का कि he said that atom is electrically neutral. इसका क्या मतलब है? उन्होंने बोला कि एटम न्यूट्रल होता है। इसी चीज़ को प्रूव करने के लिए उन्होंने ये बोला कि पॉजिटिव स्फेयर है, उसमें electron यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, एम्बेडेड होते हैं, ताकि ओवरऑल एटम न्यूट्रल है। और हमें पता है कि एटम न्यूट्रल होता है। तो एक चीज़ तो इनकी ये सही थी। दूसरी चीज़, अगर मैं demerits पे आता हूँ, ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ तो इन्होंने न्यूट्रॉन के बारे में कुछ नहीं बताया। न्यूट्रॉन कहाँ होता है एटम में, कैसे होता है, इन सब चीज़ों के बारे में कुछ ज़्यादा नहीं था उस टाइम। ओके, और एक और चीज़ होती है बच्चों, कई बार आप जब डिमेरिट लिखना चाहते हो तो आप 500 चीज़ें लिख सकते हो जो आज की डेट में हमें पता थी और जो इसमें नहीं पता थी। लेकिन जनरली आप देखोगे कि demerits को इस तरीके से लिस्ट किया जाता है कि उसके हिसाब से, उस टाइम के स्केल के हिसाब से क्या-क्या चीज़ें हो सकती थी जो नहीं बताई गई, जो सारी चीज़ें मिस हो गई। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपको यहाँ पे आए तो आप सारी दुनिया भर की चीज़ें लिख दो कि ये ये डिमेरिट है, बिल्कुल है, वो बात गलत नहीं है कि नहीं है, लेकिन आप कुछ मेजोरिटी में मेन मेन चीज़ें लिस्ट डाउन कर देते हो। तो इनके बारे में कुछ ऑर्बिट्स के बारे में नहीं बताया, कुछ ऑर्बिट्स क्या होते हैं, ठीक है। उन्होंने बोला कि मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, है ना, ये भी गलती। हम नेक्स्ट मॉडल में ही जब हम रदरफोर्ड का मॉडल देखते हैं तो हमें पता चलता है कि मास न्यूक्लियस के पास कंसंट्रेटेड होता है। ओके, तो ये बच्चों पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से j j thomson model बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, एटलीस्ट इलेवेंथ में। हाँ, अगर आप इलेवेंथ से नीचे क्लास के नाइन टेंथ के बच्चों तो मे बी वहाँ पे ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन इलेवेंथ पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जस्ट एक आइडिया होना चाहिए कि क्या होता है, क्या सारी चीज़ें होती हैं, क्या एक आधे मेरिट एंड डिमेरिट है। Otherwise paper point of view से छोटी क्लासेस के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बच्चों I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिए। Thanks for watching this video. Bye bye बच्चों।